ओल राउंडर मुहम्मन नभी की 81 रन की तुफानी पारी तथा लैक स्पिनर राशिद खान की हैट्रिक सहीद पाच विकेट की मदद से अफगानिस्तान ने आइरलेंड का सुपड़ा साफ कर दिया देहरदून की अफगान टीम के तीसरे टी-20 इंटरनेशनल में आइरलेंड को 32 रनों से हरा कर तीन मैचों की सीरिज में 3-0 से क्लीन स्विप कर दिया अफगानिस्तान ने पहले बल्लेबाजी का नियोता मिलने पर 7 विकेट पर 210 रनों का मजबूत स्कोर बनाया नभी ने 36 गेंदों की अपनी पारी में 6 चोके और 7 चक्के लगाए इसके अलावा पिछले मैच में नाबाद 162 रन बनाने वाले हजर तुल्ला ने 31 रनों का योगदान दिया वही आइरलेंड की तरफ से वायड रैंकिन ने 53 रन देकर 3 विकेट निकाले आइरलेंड की टीम 8 विकेट पर 178 रन ही बना पाई राशित ने 27 रन देकर 5 विकेट चटकाए राशित ने मैच के 16 ओवर की आखरी गेंद पर आइरलेंड की तरफ से सरवादिक रन बनाने वाले केविन ओब्रैन को आउट किया और फिर अपने अगले ओवर की 3 गेंदों पर 3 विकेट निकाले इस तरह से राशित ने लगातार 4 गेंदों पर 4 विकेट जटके बातादे T20 इंटरनेशनल में अब तक 7 हैट्रिक लगी है लेकिन राशित खान 4 गेंदों में 4 विकेट लेने वाले पहले गेंदबाज है बातादे राशित से पहले अब तक ब्रैटली, जैकब ओरम, टीम साओधी, थिसारा परेरा, मलिंगा और फईम अशरफ T20 इंटरनेशनल में हैट्रिक जमा चुके है वही वंडे इंटरनेशनल में 4 गेंदों में 4 विकेट चटकाने की बात करे तो मलिंगा ने वंडे वर्ल्ड कप के दोरान 2007 में साउथ अफरीका के खिलाफ यह कारनामा किया था ऐसी ही क्रिकेट से जुड़ी तमाम बड़ी खबरों को देखने के लिए जुड़े रहे पंजाब केसरी के साथ और अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो हमारे फेस्बुक पेज को लाइक कीजिए और अगर आप ये वीडियो हमारे पंजाबकेसरी.com पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भुले करन खुराना पंजाब केसरी दिल ले करना